Assalamu alaikum. I am Doctor Nida Waheed. Today I will discuss Russian current. This chapter is the part of Physical Agents and Electrotherapy one lecture series. सबसे पहले हम electrotherapy में देखें russian current क्या होता है। हमारे पास मीडियम फ्रीक्वेंसी current दो तरह के होते हैं, एक इंटरफेरेंशियल current है और एक russian current है। इंटरफेरेंशियल current की वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी मौजूद है, आप देख सकते हैं। दूसरा आपके पास होता है Russian current. Medium frequency current वो फ्रीक्वेंसी current है जो आपके वन थाउजेंड से टेन थाउजेंड की फ्रीक्वेंसी रेंज के बीच में आते हैं। russian current की बात करें तो ये एक ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हर्ट्ज़ की कंटिन्यूस साइन वेव है, ऑल्टरनेटिंग current है। इसमें हम टाइम मॉड्यूलेट करते हैं इस तरह से कि फिफ्टी बर्स्ट पर सेकंड ये ऑन हो। हर बर्स्ट की बात करें तो पॉलीफेजिक पल्स वेव फॉर्म है और इसमें बर्स्ट इस तरह से क्रिएट किया जाता है कि current फ्लो होता है कुछ मिली सेकेंड्स के लिए और फिर current कुछ मिली सेकेंड्स के लिए फ्लो नहीं होता। इसीलिए इस current को बर्स्ट मॉड्यूलेटिंग ऑल्टरनेटिंग current भी कहते हैं, बी एम ए सी। अब ये है कि इसको russian current नाम कैसे पड़ा। रशिया के एक साइंटिस्ट था जिसका नाम डॉक्टर याकूब कोट्स, जो कि रशिया में नाइनटीन सेवेंटीज़ में डेवलप हुआ ये current, उसी ने डेवलप किया था, रशिया से बिलोंग करता था, तो उसी के नाम पे इस current का नाम पड़ गया russian current. और पहले क्या होता था कि इस current को लोग मसल स्ट्रेंथनिंग के लिए यूज़ करते थे। जहाँ पे भी जो एथलीट्स हैं या बॉडी बिल्डर्स हैं उन्हें मसल स्ट्रेंथनिंग चाहिए होती थी, वो इस current को यूज़ करते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसके लिए electrotherapy में इसको ट्रीटमेंट पर्पज़ के लिए भी यूज़ किया जाने लगा। ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ कि ऑल्टरनेटिंग current है, पॉलीफेजिक वेव फॉर्म है इसकी, फिफ्टी इसकी बर्स्ट होती है जिसमें से ट्वेंटी एम एस ड्यूरेशन होता है, टेन सेकेंड बर्स्ट होता है यानी current फ्लो होता है, टेन सेकेंड इंटरवल होता है यानी कि फ्लो नहीं होता। तो अगर हम देखें जो टेन एम एस बर्स्ट है उसके टोटल होते हैं ट्वेंटी फाइव साइकिल, इसी वजह से फिफ्टी फेजेस बन रहे होते हैं जो कि zero point two M S duration के होते हैं। ये आप पिक्चर में देख सकते हैं, ऑल्टरनेटिंग current है, बहुत सारे फेजेस होते हैं, पॉलीफेजिक है, पीक current बर्स्ट है जिसमें current फ्लो हो रहा है, बर्स्ट इंटरवल होता है जिसमें current फ्लो नहीं होता, फिर दोबारा से current फ्लो होता है, यानी फ्लो हो रहा है, नहीं फ्लो हो रहा, फ्लो हो रहा है। ये current इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है, इस तरह से इसको प्ले किया जाता है कि जो नॉर्मल मसल कॉन्ट्रैक्शन है सेम वैसा इसका महसूस हो। मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है, फिर मसल रिलैक्स करता है, फिर कॉन्ट्रैक्ट होता है, फिर रिलैक्स होता है, इसीलिए इसके फेजेस इस तरह से बनाए गए हैं। इसकी कैरियर फ्रीक्वेंसी देखें तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हर्ट्ज़ है। वेव फॉर्म देखें तो पॉलीफेजिक साइनोसॉइडल वेव फॉर्म है। बर्स्ट फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज़ है, burst duration ten M S है, बर्स्ट इंटरवल भी सेम होता है जो कि टेन एम एस है और फेज ड्यूरेशन होता है zero point two M S. तो जो मैक्सिमम current का एम्पलीट्यूड है जो हम अप्लाई कर सकते हैं क्लिनिकली हंड्रेड एम ए है, लेकिन जो क्लिनिकली सबसे ज़्यादा अच्छा होता है वो सेवेंटी एम ए तक होता है।
इसके करैक्टरिस्टिक्स देखें, जो ट्रेनिंग प्रोटोकॉल होते हैं, जब भी आप Russian current के साथ किसी को भी ट्रेनिंग करवा रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मसल स्ट्रेंथनिंग में यूज़ होता है, तो ये वो current है सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, वाइडली यूज़ होने वाला current है, जो सेम मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन जैसा आपको, जैसे नॉर्मल मसल्स कॉन्ट्रैक्शन होती है ना, वैसे आपको कॉन्ट्रैक्शन देता है। इस current को हम command centre of the muscles भी कह सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि जब हमारे मसल्स एक्टिवेट होते हैं तो हमारे basically C N S central nervous system से एक्टिवेट होते हैं और न्यूरल इनपुट जाता है। अब क्या होता है, उसकी बेसिस पे हमारे मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन होती है। अब ये जो current है, इसमें अगर आपके सी एन एस से कमांड आए ना आए, न्यूरल इनपुट हो ना हो, ये मसल्स आपके लिए बिल्कुल same C N S command की तरह एक्ट करता है, सी एन एस एक्टिवेशन की तरह एक्ट करता है। तो ये आपके, जैसे आपने इस current को लगाते हैं, जो मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन होती है, रिलैक्सेशन होती है, फिर कॉन्ट्रैक्शन होती है, फिर रिलैक्सेशन होती है, जैसे नॉर्मल मसल्स मूव करता है इसीलिए सेम वैसा मूव करता है, इसलिए हम इसको command centre of the muscle भी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि टेन फिफ्टी टेन का साइकिल होता है। Muscles contraction lasting for ten second, then fifty second off time no contraction, फिर टेन तो एक, फिर एक मिनट हो गया आपका, फिर ten cycle repeated for ten times, इस तरह ही पूरा साइकिल चलता है। ड्यूरेशन एंड फ्रीक्वेंसी की बात करें तो दस मिनट इसको रिकमेंडेड ड्यूरेशन है। आप इसको डेली भी दे सकते हैं, वीक में, और कुछ हफ्तों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो थ्री से सिक्स मंथ्स इसका आइडियल टाइम पीरियड है जिसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Current एम्पलीट्यूड सेवेंटी एम है, जो कि क्लिनिकली ज़्यादा बेनिफिशियल है। On off ratio ten M S है। ट्रेनिंग प्रोटोकॉल हम पढ़ चुके हैं, टेन फिफ्टी टेन है। बर्स्ट फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्स है। ड्यूटी साइकिल फिफ्टी परसेंट है। ड्यूटी साइकिल बेसिकली क्या होता है कि जितनी देर current आपका फ्लो होता है उसको हम ड्यूटी साइकिल कहते हैं। फिफ्टी परसेंट होगा तो फिफ्टी परसेंट ऑन हुआ, फिफ्टी परसेंट ऑफ रहेगा। अगर सिक्सटी परसेंट होगा तो सिक्सटी परसेंट ये current चलेगा और फोर्टी परसेंट नहीं चलेगा। तो ड्यूटी साइकिल बेसिकली जो प्ले टाइम है current का, हम उसको कह रहे होते हैं। Duration and frequency ten minutes हम डेली दे सकते हैं थ्री से सिक्स मंथ्स तक के लिए। बर्स्ट ड्यूरेशन होता है ten M S. Ramps up down होता है वन टू टू सेकेंड। इसके जब भी इलेक्ट्रोड प्लेस करते हैं वो इस तरह से प्लेस करते हैं कि जो हमारे मसल्स फाइबर हैं उसके पैरेलल हो। तो आपको मसल्स की ओरिजिन इंसर्शन पता होगी तो आप मसल्स फाइबर के पैरेलल रख पाएंगे। इसलिए इस current को हम अप्लाई करते हैं जो भी वॉलंटरीली एक्टिविटीज़ होती हैं, आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक। क्यों? क्योंकि अगर आप इसको जब भी आप इस current को लगाएंगे सेम मसल्स कॉन्ट्रैक्शन वाली फीलिंग देगा, तो उसके साथ साथ आप आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक एक्सरसाइजेस करवाएंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिशियल मिलेंगे।
इसको हम मसल्स फोर्स के लिए, मसल बल्क के लिए, मसल सरकमफेरेंस के लिए या मसल हाइपरट्रॉफी के लिए भी यूज़ कर रहे होते हैं। इसमें क्या होता है, इस current को हम लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए भी दे सकते हैं क्योंकि इसमें मसल्स कम से कम फटीग हो रहा होता है। तो जब भी आप इसको एक्सरसाइज के साथ करवाते हैं, मसल रीबिल्डिंग होती है, मसल टोन रिस्टोर करती है, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, स्ट्रेंथ बढ़ती है, रिमॉडलिंग होती है बॉडी की। इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। टाइम डिले स्विच, इसके तीन हैं, सिंक्रोनस मोड है, रेसिप्रोकल मोड है, ओवरलैपिंग मोड है। As the name shows, synchronous, दोनों जो चैनल्स होंगे एक साथ सिमल्टेनियसली चलेंगे, ठीक है, टाइम डिले नहीं होगा इसमें। रेसिप्रोकल चैनल वन चल रहा है तो चैनल टू ऑफ है, चैनल टू चलेगा तो चैनल वो वन ऑफ है, यानी इक्वल डिले टाइम होगा। ओवरलैपिंग में as the name shows overlapping, channel two overlap कर रहा होगा on time and off time of channel one. Physiological effects देखें, फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स डिपेंड करते हैं total number of burst delivered per second, यानी कि जितने बर्स्ट पर सेकंड के हिसाब से होते हैं उसके हिसाब से फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स डिपेंड करते हैं। अगर हम इस current को सेंसरी नर्व फाइबर्स पे अप्लाई करें तो हमें मॉडरेट प्रिकलिंग सेंसेशन मिलती है, और इसी तरह अगर हम मोटर नर्व फाइबर पे अप्लाई करें तो टेटनिक लाइक कॉन्ट्रैक्शन मिल रही होती है मसल्स के ऊपर, मसल्स की मूवमेंट अच्छी खासी होती है। फ़ायदा यही है कि पेनलेस है, इससे मसल्स फटीग में नहीं जाते हैं, कोई पेन नहीं होता इस current का। पेन क्यों नहीं होता? क्योंकि ये सेंसरी नर्व फाइबर्स को ब्लॉक कर देता है, पेन गेट मैकेनिज्म को ब्लॉक कर देता है, तो इस वजह से कॉन्ट्रैक्शन हमें ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर मिल सकती है। जितनी हमें वॉलंटरी कंट्रोल है उससे ज़्यादा हम इसके से कॉन्ट्रैक्शन इस current के ज़रिए करवा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत सारे मोटर यूनिट फाइबर्स को रिक्रूट कर सकता है ये, इसी वजह से मसल्स कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा अच्छे से होती है। पिक्चर में हम इसको समझ लेते हैं। जब भी सेंसरी नर्व्स होती हैं वहाँ पे मॉडरेट प्रिकलिंग सेंसेशन होती है जो कि इसका फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स है। मोटर नर्व्स पे आपको पता है depolarization activation of fast to motor units होती है, तो उस वजह से मोटर यूनिट्स की डीपोलराइजेशन एक्टिवेशन की वजह से हमें मसल्स पे टेटनिक मसल्स कॉन्ट्रैक्शन मिलती है जो कि सिंक्रोनस होती है। सेंसरी नर्व्स की जो प्रिकलिंग सेंसेशन की वजह से वहाँ पे हमें जो पेन गेट मैकेनिज्म है उसको ब्लॉक कर देता है सेंसरी नर्व को, इसी वजह से पेनलेस कॉन्ट्रैक्शन मिल रही होती है। मोटर नर्व का देखें तो मोटर नर्व्स जो टेटनिक लाइक कॉन्ट्रैक्शन की वजह से high level electrically evoke muscular contraction मिलती है। इसके अलावा जब भी एक्सटर्नल लोड हो, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हो, स्लो स्पीड आइसोकाइनेटिक हो या शॉर्ट आर्च आइसोटोनिक एक्सरसाइज जब हम लोड डाल रहे हैं मसल्स के ऊपर तो हमें कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा अच्छे से मिल रही होती है, उसकी वजह से मसल स्ट्रेंथनिंग होती है वो थर्टी से फोर्टी परसेंट तक होती है। तो मसल स्ट्रेंथनिंग में, मसल हाइपरट्रॉफी में, मसल सर्कमफेरेंस में, मसल फोर्स को इंक्रीज़ करने के लिए ये current बहुत अच्छा है। थेराप्यूटिक यूजेस देखें, हम किन किन कंडीशन में इस current को यूज़ कर रहे होते हैं। एक तो हमने देख लिया कि मसल स्ट्रेंथनिंग के लिए यूज़ होता है, क्योंकि पहले ये current सिर्फ एथलीट्स ही यूज़ करते थे अपनी पावर को बढ़ाने के लिए, अपने एक्टिविटी लेवल को बढ़ाने के लिए, मसल बल्क को बढ़ाने के लिए, मसल स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए। तो पहला इसका यूज़ है मसल स्ट्रेंथ। अब अगर मसल्स कॉन्ट्रैक्शन ना होने की वजह से एडिमा हो रहा है तो वो एडिमा इससे रिड्यूस होता है russian current से, और जहाँ मसल स्पैज्म होगा वो भी रिड्यूस होगा। अब इसके लिए कुछ हमारे पास गाइडलाइंस दी गई हैं, वो हम देख लेते हैं। अगर आपको मसल स्ट्रेंथ बढ़ानी है तो आपके पास पचास से सत्तर हर्ट्ज़ तक पल्स रेट यानी बर्स्ट फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, उस पर आपको टेक्निक मसल कॉन्ट्रैक्शन मिलेगी। ड्यूरेशन एक सौ पचास से दो सौ तक होना चाहिए। और जब भी आप इसको आइसोमेट्रिक के डिफरेंट रेंज ऑफ मोशन में अप्लाई करेंगे, स्लो स्पीड आइसोकाइनेटिक में शॉर्ट आर्क मूवमेंट पे अप्लाई करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और रूल इसका वही है टेन फिफ्टी टेन वाला। Then muscle spasm में फिफ्टी से सेवेंटी हर्ट्ज सेम है, लेकिन पल्स ड्यूरेशन आपके पास चेंज है जो कि फिफ्टी से वन सेवेंटी फाइव तक है। स्टिमुलेशन जब भी अप्लाई की जाती है तो ब्रीफ आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होती है। ऑन टाइम फाइव से ट्वेल्व सेकेंड है, ऑफ टाइम एट से फिफ्टीन सेकेंड है। टेक्निक मसल कॉन्ट्रैक्शन होती है, इतनी रखते हैं कि पेशेंट टॉलरेट कर सके। अगर किसी पेशेंट को एडिमा हो गया है मसल्स कॉन्ट्रैक्शन ना होने की वजह से, तो ये current हम अप्लाई करते हैं जिसमें पल्स रेट होगा यानी बर्स्ट फ्रीक्वेंसी होगी थर्टी फाइव से फिफ्टी हर्ट्ज तक और पल्स ड्यूरेशन होगा फोर हंड्रेड यू एस तक। ऑन एंड ऑफ टाइम की बात करें तो ऑन टाइम होगा one to two second, off time होगा वन टू टू सेकेंड, ताकि मसल पंपिंग एक्शन को हम प्रमोट कर सकें। इसमें आपको दिखने वाली यानी विजिबल होंगी मसल्स कॉन्ट्रैक्शन, लेकिन स्मॉल कॉन्ट्रैक्शन मिलती है। तो जब भी आप russian current अप्लाई करते हैं तो अगर आप पेशेंट को ध्यान दें तो आप उस पर विजिबल स्मॉल कॉन्ट्रैक्शन दे सकते हैं। ट्रीटमेंट ड्यूरेशन टेन से फिफ्टीन मिनट्स का होता है और इसको हम एक दिन में एक दफ़ा से ज़्यादा हम इसको यूज़ कर सकते हैं अगर हमें एडिमा कम करना है due to lack of muscle contraction. अब अगर हम russian current की इंडिकेशंस की बात करें, किन किन कंडीशन में russian current दिया जाता है, तो जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि पहले हेल्दी लोगों में, एथलीट्स लोगों में मस्कुलर सिस्टम की स्ट्रेंथनिंग के लिए, मसल्स को बेहतर बनाने के लिए, अच्छा बनाने के लिए हम ये यूज़ करते हैं। Then post ligament injury, नी की अगर कोई इंजरी हो गई है जिसमें लिगामेंट हो गया टॉर्न, टूट गया है, उसका ऑपरेशन होता है, उसके बाद हम अप्लाई कर सकते हैं। कोई नी की आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी हो गई है, उसके बाद सर्जरी के बाद हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई लिगामेंट स्प्रेन है उसमें हम अप्लाई कर सकते हैं। अगर कॉर्ड्स टाइट हो गए हैं इमोबिलाइजेशन में, वहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट कास्टिंग, किसी भी कास्ट के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। मसल स्पैज्म में अप्लाई कर सकते हैं, एक्यूट या क्रॉनिक पेन में अप्लाई कर सकते हैं, एंकल स्प्रेन में अप्लाई किया जा सकता है, टॉर्टिकोलिस में अप्लाई किया जा सकता है। तो ये सारी आपके पास इंडिकेशंस हैं जिसमें आप Russian current अप्लाई कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, यानी वो कंडीशन जिसमें आपको current नहीं अप्लाई करना। तो जितने भी electrotherapy current स्टिमुलेशंस हैं उनकी कॉन्ट्रा इंडिकेशंस ऑलमोस्ट सेम होती हैं, क्योंकि कुछ रीजंस होते हैं जिसकी वजह से सेम होती हैं। आपकी जो सर्वाइकल एरिया उसके इंटीरियरली अप्लाई नहीं करते क्योंकि वेन्स पास हो रही होती हैं, कैरोटिड वेन्स है, आर्टरीज हैं, इस वजह से। प्रेगनेंसी में एब्डोमिनल एरिया या लंबर एरिया में हम अप्लाई नहीं करते हैं। अगर कोई हैमरेजिक एरिया है तो वहाँ पे क्या होगा कि ब्लीडिंग और बढ़ सकती है। न्यू प्लास्टिक एरिया है वहाँ नहीं अप्लाई करेंगे, न्यू प्लास्टिक सेल्स और फॉर्म होंगे। अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक या मेटालिक इम्प्लांट है उसमें अप्लाई नहीं करेंगे। अगर कोई स्किन सेंसेशन इम्पेयर्ड हो गई है किसी भी कंडीशन की वजह से, डिजीज़ की वजह से, तो वहाँ पे भी अप्लाई नहीं करते क्योंकि पेशेंट आपको सही से बता नहीं पाता। Then हम मेथड्स ऑफ ट्रीटमेंट की बात करते हैं। हमारे पास दो तरह के इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एक कैथोड स्टिमुलेशन होती है, एक एनोड स्टिमुलेशन होती है। कैथोड स्टिमुलेशन एक्टिव इलेक्ट्रोड होता है जो कि पचानवे परसेंट हम इसको अप्लाई कर रहे होते हैं। तो मोस्टली पचानवे परसेंट केसेस में कैथोड स्टिमुलेशन अप्लाई ही की जाती है। कभी कभी ऐसी कंडीशन हो जाती है रेयरली जिसमें आपको एनोड स्टिमुलेशन अप्लाई करनी होती है पड़ती है, जिसमें आप कैथोड अप्लाई नहीं कर सकते, तो आप एनोड की तरफ आते हैं। तो कैथोड स्टिमुलेशन अप्लाई करने से जो पॉजिटिव टिश्यू आइंस होते हैं, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, वो अट्रैक्ट होते हैं ट्रीटमेंट इलेक्ट्रोड से। लोकल आयन कंसंट्रेशन चेंज होती है जिसकी वजह से एनाल्जेसिक और एंटी एडेमिक इफेक्ट्स प्रोड्यूस होते हैं, मसल रिलैक्सेशन होती है, लोकल एसिडोसिस करेक्ट होती है। Anode stimulation post herpetic neuralgia में भी अप्लाई की जा सकती है। मोड की बात करें तो तीन मोड से, जेंटल है, स्ट्रॉन्ग है, स्टैंडर्ड है। जेंटल जब पेशेंट आ रहा है, उसके कुछ न्यू सेशंस हुए हैं, शुरू शुरू के सेशंस हैं, तो उसके फ्यू जो फर्स्ट फ्यू सेशंस होते हैं हम उसमें जेंटल अप्लाई करते हैं। स्टैंडर्ड की बात करें, वो पेशेंट जो अक्सर ट्रीटमेंट के लिए आते रहते हैं उनके लिए हम स्टैंडर्ड मोड यूज़ करेंगे। और स्ट्रॉन्ग मोड वहाँ यूज़ करेंगे जहाँ पे नॉर्मल स्टिमुलेशन या नॉर्मल एम्पलीट्यूड से पेशेंट रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, वहाँ हमें स्ट्रॉन्ग मोड अप्लाई करना होता है। These are the reference books. If you want to read further, you can read from these books. That's all about today's lecture. If you have any question, any query, you can comment in the comment section and don't forget to subscribe my channel. Thank you. Take care. Allah Hafiz. Bye bye.